नमस्कार दोस्तों, आज आपका स्वागत है Nursing Facility With AK के साथ। मैं नर्सिंग ऑफिसर आपका स्वागत करती हूँ हमारे अपने चैनल पर। सो गाइस, जैसे कि आपको पता है, हम BOTANY से चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवा रहे हैं। इससे पहले 39 क्वेश्चन करवा दिए गए हैं। कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है, इससे किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं हम वही देख रहे हैं। आज यहाँ पर चालीसवां क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं अब। सो, यहाँ पर क्वेश्चन है, लाइसोसोम प्रायः पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट तंतु कोशिका में, ऑप्शन नंबर सेकंड है पादप कोशिकाओं में, ऑप्शन नंबर थर्ड है ए और बी दोनों में, ऑप्शन नंबर फोर्थ है जीवा जीवाणु कोशिकाओं में। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर राइट हो, होगा पादप कोशिकाओं में। Then forty one number पर क्वेश्चन आ जाते हैं, निम्नलिखित में से किस एक की कोशिका भित्तियों में सेलुलोज एक प्रधान घटक है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है पाइथियम में, ऑप्शन नंबर सेकंड है जेंथोमोनास में, ऑप्शन नंबर थर्ड है स्यूडोमोनास में और ऑप्शन नंबर फोर्थ है सेकेरोमाइसिस में। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा पाइथे पाइथियम में, पाइथियम राइट आंसर होगा। Then यहाँ पर फोर्टी टू नंबर पर क्वेश्चन है, चयनित अपकेंद्रण में अब उपकोशिका संरचनाओं के सेंटीमेंशन का सही क्रम है। तो जो इनका सेंटीमेंशन में जो राइट क्रम है वह बताना है हमें। तो फर्स्ट ऑप्शन है लाइकाई में, माइटोकॉन्ड्रिया में, नाभिक में और लाइसोसोम। क्या यह राइट आंसर है? Then second number पर देखेंगे माइटोकॉन्ड्रिया है, नाभिक है, लाइनकाय है, राइबोसोम्स है। Then third number पर नाभिक फर्स्ट में आ गया, सेकंड में माइटोकॉन्ड्रिया, थर्ड में लाइनकाय और फोर्थ में क्या है राइबोसोम। फिर फोर्थ नंबर पर है लाइनकाय, राइबोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया और नाभिक। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा सी, नाभिक, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइनकाय और राइबोसोम्स। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ राइट होगा। ओके, इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है फोर्टी थ्री नंबर पर, ग्लाजिकाय का सबसे मुख्य कार्य क्या है? फर्स्ट किण्वन, सेकंड है सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर देख लेंगे फास्फोराइलेशन। देन थर्ड नंबर पर ऑप्शन आ जाता है ग्लाइकोसिडेशन और फोर्थ नंबर पर ऑप्शन आ जाता है ट्रांसलोकेशन। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर होगा यहाँ पर सी, ग्लाइकोसिडेशन होगा ग्लाजिकाय का मुख्य कार्य। 44 नंबर पर क्वेश्चन आता है, निम्न में से गलत कथन है। कौन सा गलत कथन है यह देखेंगे। हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया दोनों ही में एक भित्ति, आगे क्या दिया हुआ है, एक भित्ति और एक सॉरी एक भीतरी और एक बाहरी झिल्ली होती है। देन सेकंड नंबर पर ऑप्शन है हरित लवण, हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में थाई थाइलेकॉइड झिल्लियों से परिसीमित एक भीतरी कक्ष थाइलेकॉइड्स गुहा होती है। देन थर्ड नंबर पर क्वेश्चन आज ऑप्शन आ जाता है यहाँ पे हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में डीएनए होता है। ऑप्शन नंबर थर्ड, हरित लवक सामान्यतया माइटोकॉन्ड्रिया से काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। तो यहाँ पर गलत कौन सा कथन है वह देखना है हमें। तो यहाँ पर गलत कथन है बी, हरित लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में थाइलकॉइड झिल्ली से परिसीमित एक भीतरी कक्ष थाइलकॉइड कॉइड गुहा होती है, ये गलत कथन है। तो राइट ऑप्शन होगा बी। देन 45 नंबर पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक कोशिका झिल्ली का रचक है? ओके, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है कोलेस्ट्रॉल, सेकंड ऑप्शन है ग्लाइकोलिपिड्स, थर्ड ऑप्शन है प्रोलीन और फोर्थ ऑप्शन है फॉस्फोलिपिड्स। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? राइट ऑप्शन होगा प्रोलीन। क्या है, कौन सा एक कोशिका झिल्ली का रचक है? तो क्या है, प्रोलीन है। देन फोर्टी सिक्स नंबर पर यहाँ पर क्वेश्चन आ जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया झिल्ली के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? तो कौन सा एक कथन सही है पढ़ लेते हैं। फर्स्ट पे है बाहरी झिल्ली तथा बाहरी झिल्ली सभी प्रकार के अणुओं के लिए परागम्य होती है। देन सेकंड नंबर पर है इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण श्रृंखला के एंजाइम बाहरी झिल्ली से अंतः स्थापित होते हैं। देन थर्ड नंबर पर ऑप्शन थर्ड ऑप्शन है भीतरी झिल्ली अत्यधिक कुंडलित होती है और अंतःवलयों का एक क्रम बन जाती है। और फोर्थ नंबर ऑप्शन है बाहरी झिल्ली एक छलनी जैसी होती है। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर होगा सेकंड। तो सेकंड में क्या दिया है? इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण श्रृंखला के एंजाइम्स बाहरी झिल्ली में अंतः स्थापित होते हैं, ये राइट आंसर है। ओके, then forty seven number पर क्वेश्चन देख लेंगे हम। फोर्टी सेवन नंबर पर यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है, गुणसूत्र बिंदु को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। फर्स्ट है तारकेंद्रक, सेकंड है लोकस, थर्ड है सैटेलाइट बॉडी, फोर्थ है प्राथमिक संकीर्णन। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर डी होगा, प्राथमिक संकीर्णन। ओके, क्या है और क्वेश्चन? गुणसूत्र बिंदु को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो प्राथमिक संकीर्णन नाम से जाना जाता है। देन फोर्टी एट नंबर पर क्वेश्चन है, आकार की दृष्टि से निम्न में से कौन सा घटता हुआ क्रम है? तो यहाँ पर दिया है कोशिका, नाभिक, गुणसूत्र ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, और जल अणु और ऑक्सीजन अणु। देन सेकंड नंबर पर कोशिका, नाभिक, जल अणु, ऑक्सीजन अणु, गुणसूत्र अणु और गुणसूत्र। देन थर्ड नंबर पर है गुणसूत्र, कोशिका, नाभिक, जल अणु, ऑक्सीजन अणु। <coughs> फोर्थ नंबर पर ऑप्शन है यहाँ पर कोशिका, नाभिक, जल अणु, ऑक्सीजन अणु और गुणसूत्र। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा फर्स्ट। फर्स्ट में क्या दिया है? कोशिका, नाभिक, गुणसूत्र, जल अणु और ऑक्सीजन, ये राइट क्रम होगा। ओके, देन यहाँ पर फोर्टी नाइन नंबर पर क्वेश्चन आ जाता है। क्या है क्वेश्चन? फोर्टी नाइन नंबर पर देख लेंगे। फोर्टी नाइन नंबर पर क्वेश्चन है सत्तर एस राइबोसोम्स की दो उप इकाइयों का अवसाद स्थित होते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन है चालीस एस तथा तीस एस और ऑप्शन नंबर सेकंड पर पचास एस तथा ट्वेंटी एस और ऑप्शन नंबर थर्ड पचास एस तथा थर्टी एस और ऑप्शन नंबर फोर साठ एस प्लस तथा ट्वेंटी एस। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा सी, फिफ्टी एस तथा थर्टी एस होगा। ओके, देन यहाँ पर पचास नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, कोशिका की यांत्रिक आधार देना, एंजाइम परिवहन व प्रोटीन संश्लेषण किसका कार्य है? तो फर्स्ट ऑप्शन है डिक्टियोसोम्स के, सेकंड ऑप्शन है कोशिका झिल्ली के, ऑप्शन नंबर थर्ड है माइटोकॉन्ड्रिया के, ऑप्शन नंबर फोर्थ है अंतःप्रद्रव्यी जालिका के। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा डी, अंतःप्रद्रव्यी जालिका का कार्य होता है एंजाइम परिवहन और प्रोटीन संश्लेषण का कार्य। और ऑप्शन नंबर फिफ्टी वन है, सॉरी क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, एंजाइम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, जे बी सुमनर ने और सेकंड है कुहा ने और ऑप्शन नंबर थर्ड है गार्नियर ने, ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या दिया है रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट हुक ने। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? <clears throat> राइट आंसर यहाँ पर होगा कुहने ने, इन्होंने दिया है एंजाइम शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया है? कुहने ने। Okay, option number sorry question number second है। देन क्वेश्चन है यहाँ पर एंजाइम सम्मिश्रित, एंजाइम सम्मिश्र को कहते हैं, किसको कहते हैं? या देख लीजिए, हेलो एंजाइम्स को, ईपी एंजाइम्स को, को एंजाइम्स को या प्रोस्थेटिक समूह को। तो किन्हें कहते हैं? सॉरी एंजाइम सम्मिश्रण, सम्मिश्र किसे कहते हैं? एंजाइम सम्मिश्र किसे कहते हैं? तो हेलो एंजाइम्स को एंजाइम्स सम्मिश्र कहते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी एंजाइम्स होते हैं, सभी एंजाइम्स क्या होते हैं? मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। शर्करा होता है, वसा होता है, प्रोटीन होता है या विटामिन्स होता है। तो आपको यह बहुत अच्छे से याद रखना है कि सभी एंजाइम्स क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन द्वारा निर्मित एंजाइम के भाग को कहते हैं holo enzyme, epi enzyme, then है को एंजाइम और इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? देख लीजिए, राइट आंसर यहाँ पर होगा apo enzyme, option number B right answer होगा। निम्न में से किस एंजाइम्स को ओ एम प्रोस्थेटिक समूह के रूप में होते हैं? तो फर्स्ट है फॉस्फोटेज, फॉस्फोटेज, देन सेकंड है डी हाइड्रोजिनस, देन थर्ड है आइसोमेरेस, मेरेस, आइसोमेरेस और ऑप्शन नंबर थर्ड है नाइट्रेट रिक्टेश, सॉरी क्लियर नहीं दिख रहा है, पर यहाँ पर है नाइट्रेट रिडक्टेस है। ओके, तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा? तो राइट आंसर यहाँ पर होगा डीहाइड्रोजिनेस, ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर राइट आंसर होगा। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एंजाइम्स की क्रियाविधि के लिए ताला चाबी परिकल्पना किसने दी है? तो यहाँ पर किसने दी है ताला चाबी परिकल्पना? चार ऑप्शन है Fischer, Jacob, then third option है कोसलैंड और फोर्थ ऑप्शन है समनर। तो राइट आंसर है किसने दिया है यहाँ पर ताला चाबी का जो परिकल्पना है, तो यह फिशर ने दी हुई है यह परिकल्पना, ऑप्शन नंबर फर्स्ट फिशर ने। Then option number question next है, निम्न में से कौन सा कोएंजाइम है? फर्स्ट है निकोटिनमाइड, देन सेकंड है राइबोफ्लेविन और फोर थर्ड है पेंटोथेनिक अम्ल और फोर्थ है ये सभी। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा डी, ये सभी क्या होते हैं? कोएंजाइम होते हैं। निम्न में नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा एंजाइम सर्वप्रथम पृथक करके रवों के रूप में शुद्ध किया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं, क्या ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पर देख लीजिए option, amylase, then second urease, third है राइबोन्यूक्लियस और फोर्थ है पेप्सिन। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा बी, यूरिएस के रूप में पृथक किए जाते हैं। देन 59 नंबर पर क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर, एक एंजाइम जो स्टार्च का जल अपघटन कर माल्टोस में परिवर्तित कर परिवर्तित कर देते हैं, क्या कहलाते हैं? फर्स्ट है लैक्टेज, सेकंड है प्रोटीएस, थर्ड है माल्टेस और फोर्थ है एमाइलेस। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? डी, एमाइलेस के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। देन लास्ट क्वेश्चन, और यह साठ नंबर का क्वेश्चन है, शब्द माल्टो माइल्टोसिस किसने प्रस्तावित किया? तो यहाँ पर ऑप्शन है फ्लेमिंग, देन सेकंड है फार्मर और थर्ड है मोरे और फोर्थ है बोवेरी। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या है? फ्लेमिंग ने Option number first right answer है, फ्लेमिंग ने माइटोसिस शब्द का प्रस्तावित किया था। ओके, तो सो गाइस यहाँ पर जैसे हम देख चुके हैं कितने साठ क्वेश्चन किससे, जो चैप्टर है कोशिका, कोशिका जीवन की भौतिक इकाई है, सॉरी इकाई के इसमें। ओके, तो यहाँ पर साठ क्वेश्चन हम देख चुके हैं ऑप्शन की किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए Nursing Facility With AK के नाम से, वहाँ पर सारी पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है। Thank you guys watching my video और एनी डाउट कमेंट्स मी।